ओके, आज के वीडियो में हम इंडिया का 18 पॉपुलेशन के हिसाब से फेमस सिटी के बारे में बात करें, पिंपरी चिंचवड। पिंपरी चिंचवड आप बोलोगे पिंपरी, जिन्होंने पहली बार सुना रहेगा तो उनके लिए बता दो क्योंकि कोई डिफरेंट नहीं है, ये पूना में ही आता है, पूना के बाजू में ही है, मतलब पूना में ही है। जैसे मुंबई ठाना हो गया या मुंबई पनवेल हो गया, ओके, वैसे ही पिंपरी चिंचवड है, उसको लग के ही है, पूना को लग के ही है सब कुछ, ओके। और ये भी बहुत बड़ा डेवलप है, जैसे मुंबई नई मुंबई कहा जाता है या दिल्ली नई दिल्ली कहा जाता है, वैसे ही पूना पिंपरी चिंचवड कहा जाएगा, ओके, ये याद रखिए, ओके। तो इसको पूना का भी पॉपुलेशन सपोर्ट कर देता है, तो इसमें बिजनेस भी और आगे बढ़ सकता है, ओके। ये सब चीज़ों की वजह से आईटी इंडस्ट्री अच्छी खासी डेवलप हो चुकी है, राइट। तो आज इसके बारे में हम सिटी के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी देंगे कि क्या है कैसा है, ओके। गाइस, जो भी बंदे नए रहेंगे तो उनके लिए बता दो कि हमने ऑलरेडी बिजनेस आइडियाज़ के बारे में हंड्रेड वीडियो बना चुके हैं और फ्यूचर में भी ऑलरेडी अपडेटेड और एक वीडियो आने वाले है, उसमें आपको हेल्प मिल जाएंगी। वो हंड्रेड वीडियोस देखिए, उसको जज कीजिए, क्योंकि आपका चैनल है, जज करना आपकी, आपका हक बनता है, राइट। और कुछ भी सवाल रहेंगे तो आप हमें पूछ सकते हो, सर्विसेज रहेंगे तो उसके बारे में पूछ सकते हो, और ऑफ़र जो रहते हैं उसका ऑफ़र का लाभ लेने के लिए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए और लाइक बटन दबा के पहला ही ऑफ़र आपके लिए, जो नए सब्सक्राइबर है उनके लिए, student, housewife, senior citizen, job employee, handicap, उनके लिए कोई भी बिजनेस से रिलेटेड कंसल्टेंट चाहिए तो आप फ्री में हमारी ये सर्विसेज एक्सेस कर सकते हो विदाउट चार्ज, ओके। तो ये सब सर्विसेज आप एक्सेस कर सकते हो और उसके रिगार्डिंग आपको हमारी टीम कॉल बैक करके बता देगी कि कैसा है क्या है, आपके प्रॉब्लम जान लेंगे, उसके बाद सोल्यूशन बता देंगे ये सब चीज़ें, ओके। और बेनिफिट्स उठा सकते हैं। फिर प्रॉब्लम हो जाने के बाद अगर फिर से आपको कोई काम वाम शुरू करना रहेगा तो उससे रिलेटेड ये सर्विसेज का लाभ उठा सकते हो। अभी डिटेल्स में देखते हैं कि ये पिंपरी चिंचवड कहाँ पे आता है, पता चल गया। अभी पूना है तो महाराष्ट्र ही है, ओके। ये भी महाराष्ट्र की सिक्स या सिक्स लार्जेस्ट सिटीज़ है, ओके, उसमें आ जाता है, ओके। वहाँ से कनेक्टिविटी भी है मुंबई, मतलब आप दो घंटे में मुंबई पहुँच रहे हैं, राइट। तो वो भी आपको पॉपुलेशन, मतलब मुंबई पूना एक जैसे क्या हो गया कि अप एंड डाउन वाला हो गया है अभी, जैसे कि मॉर्निंग में आ गए, इवनिंग में फिर से चले गए, ओके, वैसा वाला फंडा है। तो आप यहाँ पे बिजनेस कोई भी स्टार्टअप शुरुआत कर सकते हो। इंडस्ट्री के लिए पूना बेस्ट है, ओके, इंडस्ट्रियल हब के लिए फैक्ट्रीज या ऐसा कुछ भी बड़ा काम आपको करना है तो उससे रिलेटेड आप बात काम कर सकते हो, ओके। एग्रीकल्चर के लिए भी बेस्ट है पूना के रिलेटेड, सब कुछ अवेलेबल है, एक्सेसिबल है, ओके, ये सब चीज़ों की वजह से।
मेन चीज़ और फैक्ट्रीज जैसे मैंने ऑलरेडी बता दिया। ओके बिज़नेस आइडिया के लिए ऑलरेडी आप कोई भी काम कर सकते हो वैसे बिज़नेस से रिलेटेड। ओके आप near by M I D C में विज़िट करने के बाद आपको पता चलेगा। वही आज का क्वेश्चन है कि क्वेश्चन में आपको ये लिखना है कि आप अगर एम I D C से हो, ये वीडियो देख रहे हो या जो भी है, तो आपको ये करना है कि एम I D C में कितने सारे फैक्ट्रीज़ है अलग अलग ओके उसके बारे में आपको कमेंट करके बताना है हमें। गूगल करना नहीं है, गूगल करना नहीं है, कॉपी पेस्ट करना नहीं है, वो पकड़े जाओगे उसमें। ओके आपको लिखना है वहाँ पे। <coughs> और अगर आप वहाँ पे पहुँच रहे हो ना तो एक सेल्फी भी खींचो उस प्रोजेक्ट के हिसाब से, फैक्ट्री के हिसाब से, और आपको टैग करना है hash tag N C I business tech के ऊपर। ओके उसके ऊपर टैग करना है। तो टैग करने के बाद क्या होगा कि आप अगर उसमें से थाउजेंड में से सिलेक्टेड हो गए या सिलेक्टेड नहीं भी हुए तो भी आप फ्री में सर्विसेज एक्सेस कर सकते हो, और सिलेक्टेड हो गए तो आपको कोई भी सर्विसेज में फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। और भी ऑफर्स है बट वो जब लाइव करेंगे तब बता देंगे, क्योंकि अभी बता के मतलब नहीं है, सरप्राइज रहना चाहिए ना गैस। तो शुरू कीजिए सेल्फी, क्योंकि आप तो जाते हो स्टडी और आपका नॉलेज भी बढ़ेगा। ओके जब भी आप एम I D C जाओगे ना आपको पता चल जाएगा कि क्या क्या बिजनेसेस है यहाँ पे, और उसके सपोर्टिव आप काम करना भी शुरू कर सकते हो, राइट। तो ये कभी भी याद रखिए। पूना में कनेक्टिविटी के लिए तो बस है, ट्रेन है, ये सब चीज़ें हैं। ओके और क्राउड अच्छा है, मतलब M I D C company बहुत सारी टेक कंपनी ये सब चीज़ों के बारे में तो ईजीली है। क्लाइमेट अच्छा है ये आ, मतलब रहने के लिए। ओके अगर रहने की बात करूँ करेंगे तो आपको एट थाउजेंड टेन थाउजेंड में शेयरिंग रूम मिल जाएगा, फुल फर्निश। शेयरिंग रूम जब मैं बात करता हूँ ना तो फुल फर्निश रहता है, ऐसा नहीं मतलब बेड मतलब ज़मीन पे सोना है, नहीं, बेड रहता है, कभी कभार एसी भी मिल जाता है आपको। ओके मोस्टली वैसे पुणे में एसी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बहुत ठंडा प्लेस है, मतलब बहुत नहीं ठंडा है। ओके ऐसा है। और बात करेंगे वेजिटेबल्स बहुत ही मतलब इजीली एक्सेसिबल है ये सब चीज़ों की वजह से। ओके और ऑफिस को वर्किंग स्पेस भी इजी ऑफिस है, मुंबई पुणे ये हब है। ओके स्टार्टअप लोग का, तो इसके लिए वहाँ पे को वर्किंग स्पेस भी आपको two thousand two thousand five hundred के करीब पर मंथ का डेस्क मिल जाएगा। जहाँ को वर्किंग स्पेस लेने के क्यों फ़ायदेमंद है यह हमारा वीडियो भी देखिए, आपको पता चल जाएगा। ओके जो भी बंदे पुणे से ये देख रहे, पिंपरी चिंचवड से देख रहे, तो मैं उनके लिए मैंने क्वेश्चन ऑलरेडी डाल दिया एम I D C का विजिटिंग, तो आप वो वीडियो कर सकते हो। ओके अभी आपको कोई भी क्वेश्चंस रहेगा या प्रॉब्लम, रिक्वायरमेंट, सजेशन, तो आप हमारे चैनल सॉरी मेल आईडी पे मेल कर सकते हो और वो सर्विसेज का लाभ उठा सकते हो या प्रॉब्लम जो भी है उसका सॉल्यूशन ले सकते हो। ओके और या याद रखिए बिज़नेस हमें क्यों करना है, क्योंकि अपने देश को महान बनाना है। और महान बनाने के लिए पहला काम ये है कि लोगों से मिलना शुरू करो, प्यार से मिलो। ओके प्यार बांटते रहो एक दूसरे को और बिज़नेस को आगे बढ़ाते रहो, क्योंकि बिज़नेस बढ़ाओगे आपकी स्टेट भी आगे जाएगी, अपनी सिटी भी आगे जाएगी और अपने देश को भी हेल्प मिलेगा टैक्स के बेनिफिट से। ओके, और फिर टैक्स ही आगे डेवलपमेंट ये सब कुछ चीज़ें होती रहेगी और बाहर के निवेशक हमारे कंट्री में इन्वेस्ट करना चाहेंगे अगर बिज़नेस अच्छा रहेगा, माहौल अच्छा रहेगा, और माहौल हमको बनाना है तो इसलिए प्यार से रहना चाहिए सबके साथ। ओके, हंड्रेड परसेंट कोई भी ग्लोबल आपको बिज़नेस करना है, जैसे आप कोई एग्रीकल्चर या किसी भी रिलेटेड बिजनेस ऑलरेडी कर रहे हो, उसको बढ़ाना चाहते हो या उससे रिलेटेड, तो उसमें आपका जो ये जो हमारा hundred percent establish sign up program है उसमें आप पार्टिसिपेट हो सकते हो। उसमें आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, बट इसमें सिक्योर्ड इनकम रहता है विथ आपका बिजनेस भी ग्रो हो जाता है। ओके, ये सब चीज़ों में। तो गाइज़ आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए थैंक यू, और वीडियो अगर अच्छा लगा रहेगा तो कमेंट में लिख के भेजिए। ओके, और आपके कोई भी क्वेश्चंस रहेंगे तो उसके लिए मेल बॉक्स हमारा ओपन है। Thank you so much and have a good day.